हेलो फ्रेंट्स इस नहीं वीडियो में फिर से आपका स्वागत है आज मैं रिभ्यू करूंगा TVS Apache 200 4B का 200 4B के बारे में सब कुछ जानते हैं डिटेल में कि इस बाइक में आपको क्या फीचर्स आफर किये गए हैं इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है और यह बाइक देखने में कैसी लगती है और अगर 200 सेग्मेंट की बात करें तो यह बाइक आपको इंजन परफॉमेंस में क्या अफर करती है तो आजिए सबसे पहले इसके लुक्स को देखते हैं कि यह लुक्स में कैसी बनाई गई है जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं यह blue color variant मैंने यहाँ पर लिया है अभी इस blue color variant में जो आप total detail देख रहे होंगे इस बाइक को 164B से थोड़ा अलग बनाया गया क्यूंकि इसमें आपको split seat यहाँ पर मिल जाता है और बहुत सारे चीज़े ऐसे हैं जो आपको देखने में 160 से काफी ज्यादा बहतर लगेगे इसमें सोवा का suspension भी यहाँ पर सौकर आगे की लगाएगे हैं टेलिस्कोपिक जो ज्यादा बहतरी इन वर्क करते हैं तो आए इसके detail में जानते हैं किये जाता है इसमें तीन आटीक MILL OUR पासावर के जाता है इन तीनों में जब भी आप रावेम को चलाएगा तो तीनों में अलग अलग आपको जहेश्शक फॉल बगार्त से वरक करेगा उसके वर्किंगसर बढ़ा रहा हूं इसको समझेगा यह बाइक जब भी sports mode में चलेगी तो इसमें जो आपको power मिलता है 20.8 मिलता है और टॉर्क आपको सारे 17 PS के आसपास का मिलता है लेकिन जैसे ही यह बाइक rain mode या फिर urban mode में चलती है तो आपकी बाइक की performance जो है वो डिक्रीज हो जाती है क्योंकि इसका ABS ज्यादा sensitive हो जाता है वहां पर तब आपको यह बाइक जो है वो कम पावर देगी कम पावर देगी और कम टॉल्क देगी क्या होता है एक्चुली यह संसेटी हो जाता है जिसे जब भी आप रोड आर्वर मोड में चिलाइए गा तो ABS जो है वह कम से newton पर होता है minimize पर हो जाता है तो आप ज़ल्दी फिकप ले सकते हैं पिकप में performance में वहां पर कहीं न कहीं चीज़ों के कम करता है अगर आप slipper clutch का इस्तमाल करते हैं किसी भी बाइक में तो वह चीज आपको इसमें मिलती है वह आटीफाइर यह स्ट्यूंड slipper clutch भी इसको कहते हैं अगर cooling system की बात करें तो इसमें आपको मिलता है में इस जयाता है इसको चीज़ आफनी आफेड़ को होती जिसको 62 के चलते हैं इसमें आफको आफर किया जाता है जिसको टीथी कहते हैं जिसमें आपके first стоит पर भी नहीं चला रहा है उस समय यह संसेटिव होके जो है उस सिच्वेशन में चली जाती है तो यह चीजे हो जाती है इसके इंजन में और इसके इंजन में भी आपको किक स्टाट नहीं मिलता है मैं आपको यहां पर दिखा दे रहा हूँ क्योंकि 200 CC और इस तीसी सेग्मेंट में आपको किकल स्टाट कोई भी कंपनी यहां पर नहीं करती है बागी आप देख सकते हैं डिजाइन इसका और इसमें और चीज जो खास मिल जाती है इंजन में वह इसका कि बाइक कभी भी लॉंग से टाइम पर चल रही है तो सिच्वेशन में आपको सबसे बहतर माइलेज के लिए और एक अच्छा पर्फॉर्मेंस डिलिवर करता है इसलिए इसको आटीफाई फ्यूल इंजेक्शन भी करते हैं रेस ट्यून फ्यूल इंजेक्शन भी इसको बू करेंगे बाकि अगर डाउन की बात करें नीचे में तो यहां पर आपको सुपर मोटो ABS यूज किया गया है डूल चनल ABS आपको इसमें उफर किया जाता है अलोविस का डियाइंस दे सकते हैं डेकल्स इसमें एड किये गया है नाइंटी नैंटीन सेक्शन के आपको ट्यूब यहां पर भी एक कॉल दिया जाता है तो यह देखने में थोड़ी सी स्पोर्टी लगती है इसका विट जनी की चौड़ाई जो है वो थोड़ा जादा मिलता है अगर आप 160 से कंपेर करें तो या फिर कई ऐसी है जो मार्केट में 200cc में आती है लेकिन उसके सौकर्स की बाइक को एक लोगा शचमाता हूं जो कि काफी लाउट गया है इन-दा सेंग्मेंट के हिसाब से अब ग्राउंड की चिपर इसको इस्तमाल कर सकते हैं चाहें आपको कभी बी ऑफ रोड में इसको लेके जा रहे हैं कभी पहारे लाकम लेके जा रहे हैं तो आपको इंदीक तो वो भी आपको यहां पे उफर किया जा रहा जो आपको मिल जाता है वाकि और फरक पीछे अगर आए तो यहां पर आपको देख सकते हैं कि लोल मोनो सवक का इसमेर में भी मिल जाता है अर बिल्ग एक बहुत ही यहांपे कवर कर दियाया है ताकि किसी तरह का कोई risky चीज ना हो जैसे कि साड़ी गाड जो है वो as a BS6 में compulsory आज की रेट में वो चीज है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी आपर गाड लगाए गये हैं चैन पर पीछे टैर हगर भी यहां पर आपको offer किया जाता है और यहां पर देखे तो एक और यहां पर मटगाड यहां दिया गया है इसके साथ ही आपके सॉकर पे ज्यादा मिटी जाके ना जमें उसके लिए यहां पे भी दिया जाता है तो यह भी आपको काफ़ी यहां पे हल्प करती है अगर यह लगी रहती है तो इस तरह की आपको डिजाइन यहां पर देखने को मिलेगा पे लेंप के यहां पर तैयर यहां पर आप को आफर किये जाते हैं और पीछे में आपको दिस्क जो है वो इस तरीके से ब्रेक को अप्लाई करती है कि आपका रियर वील जो है जमीन के ट्रेक्शन को ना छोड़े तो वह चीज यह इसमें दिये गई है तो जो बहतरी नौर बनाती है बाइक के ब्रेकिंग परफॉर्मेंस को इस बाइक में आपको डूल बैरल एक्जॉस्ट आफर किया जाता है जिसकी साउंड कॉयल्टी काफी बहतरीन है इवन इसका बिल्ड भी काफी आपको अच्छा लगेगा अगर आप इसको इसे टच फी लैजर लेना चाहते हैं तो जब भी इस बाइक के आप एक्जॉस्ट देखिएगा तो हां लगेगा कि कुछ एक हैवी सी चीज लगाई गई एवन साउंड कॉयल्टी भी अपाची के सुरू से ही बहतरीन आती है इसमें कभी ऐसा दिकत नहीं आया है कि साउंड पंच में किसी को भी एक्जॉस्ट चेंज करने की जुड़त पर रही हो तो वह दिकते यहां पे नहीं आती है अब बात करें इसके एक्स connected feature की स्मार्ट Azcanic में आपको बहुत सारी features मिल जाती है जैसे कि सबसे पहले मैं आपको यहां पर दिखाता हो कि बाईक हमारी खरी है इसमें इसमें कंसोल आपको ऐसा मिल जाता है जो कि visital नहीं मिलता है और इसमें किसी तरह कर नहीं होता है यह सिंगल ब्लाक और वाइट आपको इसमेंट क्लस्टर मिल जाएगा अगर यहां पर हम देखो तो पास्विच हाई वीम लो भीम यह इंफर्मिशन बटन मिल जाता है इंडिकेटर्स हों इधा इंजन क्यूशिच मोड जो की राइडिंग मोड आप चेंज कर सकते हैं स्टार्टर बटन यहां पर देखते हैं आपको आपको यहां पर एवरेज इसपीड आपको आपनेक्स कर सकते हैं जली है इवेन आप इस बाइक का लीन एंगिल भी देख सकते हैं इसमें एक और फीचर आता है कि अब इसमें वह उसके आप में एक कॉंटेक्ट नुमर आप जाल सकते हैं अगर कभी यह बाइक क्रेस्ट करती है तो उस सिच्वेशन में यह मैसेज जो है सेंड कर देगी उन न करेगा उसके बाद जो सबसे बहतरीन है कि अगर आप अपने मोगाइल को यहां नहीं करना जाते हैं अगर आप कहीं पर तूर पे हैं जहां अन्नोन प्लेशन पे तो आप जब मैप को इससे कनेक्ट करेगा तो आप टर्ण बाई टर्ण निविगेशन देख सकते हैं कि आप तो आप को अगर कहीं भी जाना है तो आप टर्ण गः रहे हैं तो वहां पर प्रॉश्व करते रहेगा जश्त इस तरह से गूगल इसको सगेस्ट करेगा उसी तरीके से यह आपको सज़ेस्ट वहां पर कर रहेगा तो आजन निवीगेसन के दौर पर पर आप इसको करेंगा घृष्ट नेम होगा उस कॉलर का वह नेम यहां पर आपको करेंगे है कि वह किस नाम से कॉल कर रहा है या फिर किस नाम से मैसेज आया हमों कॉल डिने कर सकते हैं तो इस तरह से सारी चीजे आपको इसमें एकस कनेक्ट फीचर के तुरूर्भ मिल जाया करती है अब इसकी सीटिंग का फर्ट की बात करें तो जैसे कि यह बाइक आती है 152 की बाइक आती है 12-13 लिटर आप इसमें फ्यूल रख सकते हैं और 800 mm के सीट हाइट के साथ आती है सीट हाइट आपको इतनी मिल जाती है कि as a 5.5 इंच से कोई भी इस बाइक को अगर चाहे तो चला सकता है और बाइक बहुत जादा हैवी नहीं लगती है 152 केजी की है फ्यूल टैंक आगर आप फूल करते हैं तो लगवक 165-64 केजी की आसपास की हो जाती है फ्यूल टैंक फूल के साथ लेकिन फिर भी इस बाइक को जब आप हाइवे पे रन करने लगीएगा तो उसके बाद यह बहुत जादा फील नहीं आती है हाँ लोकल्स में ऐसा आपको दिकत यहां पर नहीं आने वाला है तो यह ही थी इस भाइक का रिवीव ओवराल मैं आपको सीट एक बार बता दे रहा हूं यह सीट में मिलती है तो कोई भी पीछे अराम से बैठ सकता है ऐसा कोई दिकत नहीं आप ले सकते हैं यहां पर फोटेस्ट आपको मिल जाता है लाग 73,000 रुपे और पटना का प्राइस है तो अगर आप पटना में रहते हैं तो और जाटीवेस में आ सकते हैं कोटेक्ट नमर आइडर सापको डिस्क्रिप्शन में दिया गया आप बात कर सकते हैं बाबाए